दोस्तो इस वीडियो में मैं बताने जा रहा हूँ मैं C-Level के बारे में जो लोग अपना जिन्दी बहर कमाई करने के बाद घर बनाने के लिए सोचते हैं तो एक साधारन सा आदमी जो घर बनाएगा उसके लिए कितना estimate cost आएगा जो साधारन सहर के लिए बता रहा हूँ और ये साधारन लोगों के लिए अपना जिन्दी बहर का कमाई कर्था करके घर बनाना चाहते हैं उनके लिए इसके बारे में बात कर रहा हूँ 2020 में 1000 square feet का घर बनाने में कुल कितना खर्च आता है वीडियो में आगे बढ़ने सपहले आपको बता दू किसके पहले मैं इसी topic पे एक वीडियो बनाया था उसमें आपका बहुत जादा प्यार मिला दोस्तो उसका मैं आपको तहे दिल से बहुत बहुत धन्यवाद करता हू जो आपने इतना प्यार दिया दोस्तो अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा तो मैं उपर आई बटन में उसका लिंक दे दिया हूँ वहाँ जाके आप देख सकते हैं और चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं और देखते हैं 2020 में 1000 square feet का घर बनाने में कुल कितना खर् सब्सक्राइब कर दिजे साथ ही बेल बटन को प्रेस कर दिजे ताकि मेरे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन मिलती रहे तो देखना करते हुए वीडियो स्टार्ट करते हैं 2020 में 1000 square feet घर बनाने में कितना खर्चाता है construction cost of 1000 square feet house in 2020 तो दोस्तो इस वीडियो में मैं सबस सा सहर है छोटे सहर है आप मुंबे बैंगलोर जैसा मल्टी सिटी में इस रेट में चाहोगे तो नहीं मिलने वाला है और दूसरी बात मैं बता दू कि यहां मैं आपको दिखा देता हूँ घर 3 लेवल का बनता है अपने यहां A लेवल B लेवल और C लेवल का तो दोस्तों म कमाने के बात सुचते हैं कि मैं एक घर बनाओ तो वो C लेवल का घर बना सकते हैं और और भी ज़्यादा बना सकते हैं लेकिन मैं C लेवल के घर के बारे में बताने जा रहा हूँ और पहले मैं आपको फीर से मैं आपको बता दू यह चोटे सहर का एस्टीमेट है तो सबसे पहले आपको बता देते हैं लेवर कॉंट्रेक्टर का लेवर कॉंट्रेक्टर डेर सो से लेके अरहाई सो पर स्कॉयर फिट का है दोस्तों डेर सो से धाई सो पर स्कॉयर फिट का लेवर मिलता है और यह 100% मिलता है और मैं बिहार से बिलॉंग करता हूँ दोस्तों तो मैं बत अब material का बात कर लेते हैं कि क्या क्या material लगेगे पहले आप देख सकते हो दोस्तों cement मैं 500 bag का estimate दिया हूँ अब लोग बोलते हैं या 500 bag में क्या हो जाएगा 500 bag लगेगा 700 bag लगेगा तो भाईया आपको बनाना है तो आप 500 भी लगा सकते हो और 200 bag में भी बना सकते हो तो मैं एक साधारन घर के लिए बता रहा हूँ जो सपना देखते है यार कि मैं अपना घर बनाऊँगा उसके लिए मैं बता रहा हूँ तो 500 bag का मैं estimate लिया हूँ और दूसरी बात बता दू कि जो मैं ये estimate लिया हूँ 2020 का ये हमारे यहाँ एक builder है उनके यहाँ civil engineer का मेरा कोई friend काम करता है उनहीं से ये estimate लिया हूँ और वो ही ये estimate दिये है तो आप cement देख सकते हो 2500 bag cement का लिया है बालू 12 trolley लिया हूँ गिट्टी 10 trolley है इट है 15-18 हजार है और सरिया अड़हाई से 3 तन का सरिया का बात हुई है लिया है 1500 से 2500 में बताया था लेकिन मैं 180 रूपया लिया हूँ 180 रूपया पर स्कॉाइर फिट का एनना कि एक labor का परति दीन का rate है पिछली वीडियो में मैं बनाया था लोग बोलते थे कि या 1500 में labor मिलता है क्या देर सो में labor नहीं बहिए ये लेव पर स्कॉाइर फिट का मैं costing बता रहा हूँ एक आदमी का धिहारी का costing नहीं है तो ये labor कोस्ट हो गया 180 रूपया इंटू 1000 रूपया इंटू 1000 रूपया बढ़ावर एक लाख 80,000 रूपया हो गया सिमेन 200 बैग है तो 340 बैग लिया है चाँस क्ती हो गठा सकती हो मैं 340 táver लिया हूं तो 2400 रूपय में बहुते हैं, कहीं कहीं ये आपको 2000 रूपय में भी मिलते हैं कहीं आपको 5000 रूपय में है है ऐसा फिक्स नहीं है मैं ये केवरेज ले रहा हूं 32 रुपया तो 32,000 हो गया सरिया देखो ढाई से 3 टन लगेगा तो मैं ढाई टन सरिया लिया हूँ अब लोग 2 टन में भी बना लेते हैं और कि नहीं को 5 टन भी सरिया कम परता है तो वो अपने अपने बनाने का नजरिया अपने बनाने का तरीका है कि अब तीस तरह से बना रहे हूँ तो धाई टन लिया हूँ धाई टन इंटू 55 रुपया एक लाग 37,500 हुआ इसको टोटल किये तो 4,66,900 अब इट देख लेते दोस्तों इट है 15,000 लिया हूँ 15 से 18,000 का इस्टिमिट दिया हूँ था तो मैं 15,000 कर लिया हूँ आठ रुपया इट का रेट है अब यह नहीं बोलने का है कि भाईया मेरे यहां 8 में नहीं मिलता है 15 में मिलता है भाई साब मेरे यहां 8 रुपया मिलता है तो मैं 8 का रेट लगाया हूँ तो 1,20,000 रुपया इट का हो गया तोटल इसको कर लेंगे तो 5,86,960 रुपया हो गया ये तो अपना घर पूरा बना लिए इतना में 5,86,960 रुपया में 1,000 स्क्वाइर फिट घर बनाने का अब जो एक्स राक हर्चाता है उसमें मैं एक एवरेज इस्टिमेट दिया हूँ एवरेज रेट लिया हूँ ये नहीं कि इता ही लगेगा ऐसा पकर के नहीं बैठ जाना है पहले में टाइल और मारवल का बता दू टाइल और मारवल 5%, 5% में ये 9,00,000 के हिसाब से टोटल ये जो है सारे 8-9,00,000 के हिसाब से लिया हूँ दोस्तों क्योंकि साधारन लोग का मैं बता रहा हूँ तो इतना हाई कॉस्ट वियर नहीं कर सकते हैं इस अब सारे 8-9,00,000 के हिसाब से निकालो तो 1,00,000,000 रुपया होता है इलेक्रिकल वर्क 8,000 लिया हूँ और 6,000,000 रुपया जहां तक इलेक्रिकल वर्क में कोई बोलेगे की इतने मी क्या हो जाएगा 68000 में ही क्या होगा तो भीया 800 रुपया में भी लाइटिंग हो जाता है बल्ब खिच दिया तार खिच दिया 800 में भी होता है ऐसा नहीं है अपने अपने लगाने के उपर डिपेंट करता है यार घर बनाना समुंदर है जित्ता लगा दो कम परने वाले हैं वाटर और सिवडेज का 10% लिया ये 85000 रुपया है पेंटिंग का 42500 परसेंट के हिसाब से लिया है 42500 और पेंटिंग का आप कुछ भी कर सकते हो या 1.5 लाइक भी लगा सकते हो मैं अपने हिसाब से जो मेरे को एवरेज दिया हुआ है वो हिसाब से मैं 5% के हिसाब से 42500 रुपया गेट का है एक्स्ट्रा 3% एक्स्ट्रा इसलिए बोले हैं कि किसी चीज में थोड़ा कम गया जादा हो गया कुछ वेस्टेज हो गया इसके लिए एक्स्ट्रा 25500 रुपया 3% लिया हुआ ये टोटल अगर करेंगे दोस्तो तो 4200500 हो जाता अब आप देख लोगी कि ये मटेरियल का रेट वगएरा लेवर रेट हो गया 586960 रुपया और ये टोटल हो गया 42500 रुपया दोस्तो अब इसको टोटल करके देखते हैं आप देख लो टोटल किया 546960 रुपया ये मटेरियल का रेट और लेबर कॉस्टिंग हो गया और 42000 सौरी 4200500 रुपया ये हो गया ये जो अपना टाइल वगएरा ये लेक्रिकल वार्ट, वाटर, शिवरेज, पेंटिंग, गेट वगएरा एक्स्ट्रा है तो 10,7,460 रुपया मतलब 1000 असक्वाइर फिट का घर बनाने में 10,7,460 रुपया एक साधरन सा सहर में आएगा मिंस ये हो गया 1000 असक्वाइर फिट बनाने में 1000 पर असक्वाइर फिट का रेट आएगा दोस्तों में 1000 पर असक्वाइर फिट का रेट आएगा ये रेट आपको कम भी पर सकता आप जितना समान कम लगा लो या खाली घर ही बनाना है घर बना लेंगे नीचे प्लास्टर करा लेंगे तो ये 700 रुपे में 700 में ही सलट जाएगा अगर और ये सब समान लगाने है तो आपको ये 1000 रुपे आजाएगा और इसी में आप high quality लगाएगे ये grade में चले जाएगे तो भाई आप marvel ही अगर देखोगे तो 2500 रुपे पर square feet से लेके 1000 पर square feet का rate आएगा मतलब 10 लाग के आजपास rate आपको आएगा आप इसको कम भी कर सकते यार 7 लाग में भी बना सकते हैं 7 लाग से 10 में भी कर सकते हैं और ये 10 लाग की जगा पर आप 20 लाग भी लगा दिये तो भी कम परेगा जैसा आपका usage है उसके हिसाब से तो दोस्तो अगर हमारी वीडियो आपके लिए useful लगी तो प्लीज मेरा वीडियो को like जरूर कर दिजिएगा दोस्तो और मेरा channel को जरूर से जरूर subscribe कर दिजिएगा और अपने दोस्तों में ये share कर दिजिएगा कि नहीं को